प्रिय मित्रों, हम राम शलाका प्रश्नावली के बारे में बता रहे हैं कि श्री राम शलाका प्रश्नावली गोस्वामी तुलसीदास रचित श्री रामचरितमानस पर आधारित है। इस प्रश्नावली के माध्यम से जीवन के कई जटिल प्रश्नों का जवाब पाया जा सकता है। जिंदगी की किसी दुविधा को दूर करने के लिए या सही दिशा का चुनाव करने के लिए श्री राम शलाका प्रश्नावली की सहायता ली जा सकती है। इस विधि का प्रयोग वैदिक काल से ही किया जाता है। राम शलाका प्रश्नावली के द्वारा जिस किसी को जब कभी अपने अभिष्ट प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने की इच्छा हो तो सर्वप्रथम उस व्यक्ति को भगवान श्री रामचंद्र जी का ध्यान करना चाहिए। उसके बाद श्रद्धा विश्वास के साथ अपने मन से अभिष्ट प्रश्न का चिंतन करते हुए प्रश्नावली के मन चाहे कोष्टक में अंगुली या कोई शलाका रख देनी चाहिए और उस कोष्टक में जो अक्षर हो उसे अलग किसी कागज पर लिख लेना चाहिए। प्रश्नावली के कोष्टक पर भी ऐसा कोई हम निशान लगा दे सकते हैं जिससे प्रश्नावली गंदी न हो और न प्रश्नोत्तर प्राप्त होने तक वह कोष्टक भूल जाएं। अब जिस कोष्टक का अक्षर लिख लिया गया है उससे आगे बढ़ना चाहिए तथा उसके नौवें कोष्टक में जो अक्षर पड़े उसे भी लिख लेना चाहिए। इस प्रकार प्रति नवे नौवें अक्षर को क्रम से लिखते जाना चाहिए और तब तक लिखते जाना चाहिए जब तक उसी पहले कोष्टक के अक्षर तक अंगुली अथवा शलाका न पहुंच जाए। पहले कोष्टक का अक्षर जिस कोष्टक के अक्षर से नौवा पड़ेगा वहां तक पहुंचते पहुंचते एक चौपाई पूरी हो जाएगी जो प्रश्नकर्ता के अभिष्ट प्रश्न का उत्तर देगी। यहाँ इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि किसी किसी कोष्टक में केवल आ की मात्रा और किसी की किसी कोष्टक में दो दो अक्षर हैं। अतः गिनते समय न तो मात्रा वाले कोष्टक को छोड़ देना चाहिए और न दो अक्षरों वालों कोष्टक को दो बार गिनना चाहिए। जहाँ मात्रा का कोष्टक आवे वहाँ पूर्व लिखित अक्षर के आगे मात्रा लिख लेना चाहिए और जहाँ दो अक्षरों वाला कोष्टक आवे वहाँ दोनों अक्षर एक साथ लिख लेनी चाहिए। अब उदाहरण के तौर पर इस राम शलाका प्रश्नावली से किसी प्रश्न के उत्तर में एक चौपाई निकाल दी जाती है और पाठक ध्यान से देखें कि किसी ने भगवान श्री रामचंद्र जी का ध्यान और अपने प्रश्न का चिंतन करते हुए यदि प्रश्नावली के इस चिन्ह से संयुक्त मौ वाले कोष्टक में अंगुली या सलाका रखा है और वह ऊपर बताए गए क्रम के अनुसार अक्षरों को गिन गिन कर लिखता गया तो उत्तर स्वरूप यह चौपाई बन जाएगी कि होई ही सोई जो राम रची राखा अको करी तरक बढ़ा वही शाखा। यह चौपाई बालकांड अंतर्गत शिव और पार्वती के संवाद में। प्रश्नकर्ता को इस उत्तर स्वरूप चौपाई से यह आशय निकालना चाहिए कि कार्य होने में संदेह है, अतः इसे भगवान पर छोड़ देना श्रेयस्कर है। इस चौपाई के अतिरिक्त श्री राम सलाका प्रश्नावली से आठ चौपाइयां और बनती है। उन सब का स्थान और फल सहित हम आपको बता रहे हैं। कुल नौ चौपाइयां हैं। एक है कि सुनु सी ये सत्य अशीष हमारी, अपूजही मन कामना तुम्हारी। यह चौपाई बालकांड में श्री सीता जी के गौरी पूजन के प्रसंग में है। गौरी जी ने श्री सीता जी को आशीर्वाद दिया था। प्रश्नकर्ता का प्रश्न उत्तम है, कार्य सिद्ध होगा। दूसरा है कि प्रवेशी नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। यह चौपाई सुंदरकांड में हनुमान जी के लंका में प्रवेश करने के समय की है। इसका फल होगा कि भगवान का स्मरण करके कार्य करिए, सफलता मिलेगी। तीसरा है कि उगरही अंत न होई निवाहूं, अकाल नेमि जिमि रावण राहूं। यह चौपाई बालकांड के आरंभ में सत्संग वर्णन के प्रसंग में है। इसका फल जो है इस कार्य में भलाई नहीं है, कार्य की सफलता में संदेह है। चौथा है कि विधि बस सुजन कुसंगति परही, अफनी मनि सम निज गुण अनुसर ही। यह चौपाई भी बालकांड के शुरू में ही सत्संग वर्णन के प्रसंग की है। इसका फल जो होगा, खोटे मनुष्यों का संग छोड़ दे, कार्य पूर्ण होने में संदेह है। मुद मंगल में संत समाजू, जो जग जंगम तीरथ राजू। यह चौपाई बालकांड में संत समाज रूपी तीर्थ के वर्णन में है। फल, इसका फल है कि यह प्रश्न उत्तम है, कार्य सिद्ध होगा। छठा है कि गरल सुधारी पुकरही मिताई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई। यह चौपाई श्री हनुमान जी के लंका में प्रवेश करने की समय की है। इसका फल प्रश्न बहुत श्रेष्ठ है, कार्य सफल होगा। सातवां है कि वरुण कुबेर सुरेश समीरा, रन सन्मुख धरि काहू न धीरा। यह चौपाई लंका कांड में रावण की मृत्यु के पश्चात मंदोदरी के विलाप के प्रसंग में है। इसका फल जो है कि कार्य पूर्ण होने में संदेह है। और आठवां है कि सुफल मनोरथ हो तुम्हारे, रामु लखन सुनि भय सुखारे। यह चौपाई बालकांड में पुष्प वाटिका से पुष्प लाने पर विश्वामित्र जी का आशीर्वाद है।
इसका फल जो है, प्रश्न बहुत उत्तम है, कार्य सिद्ध होगा। इस प्रकार रामसलाका प्रश्नावली से कुल नौ चौपाइयां बनती है। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया राम।